मोकामा से आरजेडी की विधायिका nilam devi जो जेडीयू पार्टी को अपना पूरा समर्थन दे चुकी हैं, क्या अब nitish kumar का साथ छोड़ती हुई नजर आएंगी? क्या nilam devi वापसी करेंगी आरजेडी में? नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. nilam devi को लेकर ये सवाल हाल ही में क्यों उठ रहे हैं? दरअसल आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने हिना शहाब से मुलाकात की है। हिना शहाब जो निर्दलीय सिवान से चुनाव लड़ती हुई नजर आई, लेकिन सिवान से लोकसभा का चुनाव हिना शहाब ने नहीं जीता, जिसके बाद विधानसभा चुनाव से पहले हिना शहाब से पटना में मुलाकात करते हुए नजर आए लालू प्रसाद यादव और tejashwi yadav के बीच में कई मुद्दों पर चर्चा हुई। करीब 45 मिनट की इस मीटिंग को लेकर ये दावा किया जा रहा है कि मुस्लिम वोट बैंक को साधने के लिए अब हिना शहाब को अपनी तरफ खींचने का काम कर रहे हैं tejashwi yadav, और हिना शहाब के जरिए मुस्लिम वोट बैंक के जरिए चुनाव बिहार में जीतना चाहते हैं। जहां हिना शहाब का समर्थन आरजेडी को मिल सकता है, इस बात का दावा किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ मोकामा से विधायिका nilam devi को लेकर ये संकेत इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि लोकसभा चुनाव के बीच में मुंगेर लोकसभा सीट पर nilam devi ने दावा किया कि जेडीयू पार्टी को मुझे मुंगेर लोकसभा सीट देनी ही पड़ेगी। दबाव बनाने की कोशिश nilam devi ने की, लेकिन lalan singh के मुकाबले जेडीयू पार्टी के तहत nitish kumar ने nilam devi पर भरोसा नहीं किया और nilam devi को दरकिनार करते हुए lalan singh को एक बार फिर से लोकसभा चुनाव में मौका दिया गया और मुंगेर से lalan singh ने चुनाव जीता, चुनाव जीता भी और केंद्रीय मंत्री बन गए। उसके बाद देखा जाए तो अब nilam devi खाली हाथ जेडीयू पार्टी में मौजूद हैं, जिसके बाद कई संकेत मिलते हुए नजर आ रहे हैं कि अब nilam devi से भी मुलाकात लालू प्रसाद यादव कर सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो क्या वापसी निश्चित रूप से देखी जाएगी? और nilam devi आएंगी तो क्या उनके साथ वो और दो विधायक भी होंगे जो फ्लोर टेस्ट के दौरान जेडीयू पार्टी को समर्थन देते हुए नजर आए थे, chetan anand और prahladyadav। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें spn9news। धन्यवाद।